आज का जो हमारा विशह है बहुत ही important विशह है जो संख्याओं के परकार के बारे में रहेगा छोड़ी कलासों से लेकर बड़ी कलासों तक बच्चों को संख्याओं के परकार के बारे में ही पता नहीं रहता है जिससे उन्हें exercise या questions करने में बहुत दिक्कत होती है तो आज हम इनी के बारे में बात करेगे तो जो सबसे पहले हम बात करेगे वो natural numbers की बात करेगे जिसका हिंदी का मतलब होता है प्राकृत संख्याई तो इसकी परिभाशा कहें या definition कहें तो जिन संख्याँ को हम वस्तों को गिनने के लिए इस्तेमाल करते हैं अब वस्तों सजीव भी हो सकती है या निर्जीव भी हो सकती है सजीव मानि जैसे जिन में जान होती है तो जैसे हम कक्षा में इचात्तर गिनने के लिए उसका सकते हैं हमारे पास कितने पशू है तो एसी जिन को सजीव या निर्जीव वस्तों को गिनने के लिए प्रयोग करते हैं, उन्हें हम प्राकृत संख्याए कहते हैं, तो अंग्रेजी में जो इसकी डेफिनेशन है, वो भी हमने लिख दी है, The numbers used for counting are called natural numbers. Two consecutive natural numbers differ by one. यानि इसका मतलब क्या हुआ? कि जो दो लगातार संख्याय होती है, निच्छार नंबर होते हैं, या जिनको हम कहेंगी परकेत संख्याय होती है, ये एक से शुरू होती है, निएक दो, तीन, चार, पांच, छे, और ये मैंने यहाँ पर तीन बिद्या लगाई है, तो ये आपने ध्यार रखना है, तीन बिद्यों का मतलब ये है, कि ये कभी खतम नहीं होती है, अगर आम इनको गिंती करते रहेंगे, तो ये चलती रहेंगी, और जब आप बड़ी क्लास में पहुंच जाएंगे, तो पहले तो ये नुमी क्लास में भी होता था, सेट का, जिसको हम कहते हैं सेट, तो जैसे हम ये इस तरह से, ये ब्रेगर लगते हैं, तो ये ब्रेगर हम सेट के लिए यूज़ करते हैं, अब इनके बारे में ब्रेगर के बारे बतायता हूँ आपको, तो जैसे सबसे पहले जो नेचरल नंबर हमने पढ़े हैं, तो इनके लिए हम यहां पर बोल्ड, बोल्ड यानि की ज़्यादा गढ़ा, गढ़ा एंड का यूज़ करेंगे, और तो इससे हमें पता लग जबता है कि हम प्राकृत संख्याओं के बारे में बात कर रहे हैं, तो जो गिनने वाली संख्या हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, आट, नो, दस इस तरह करके, तो यह हमारी प्राकृत संख्या होती है, तो जैसे यह तीन बार हम डोड लगते हैं, यह एक साइंटिफिक तरीका है, इसको लिखने का, तो इसका मतलब है कि यह कभी खतम नहीं होगी, चलती ही जाएंगी, इस वीडियो में, जो कोष्टक है, वो हमारा अभी सब्जेक्ट नहीं है, जब हम इंटिजर्स पढ़ेंगे, यानि पुर्णांग पढ़ेंगे, तब हम उनके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन यहां क्या है, कि जैसे मैंने नेचरल लंबर को इन ब्रैकेट्स के अंदर लिखा, यह जो ब्रैकेट्स है, तो यह जो कोष्टक है, इसको हम मजला कोष्टक या मद्दम कोष्टक भी कहते हैं, तो मैं थोड़ा सा आपको कोष्टक के बारे में जानकरी देदूं, हलकी हुल किसी, क्योंकि क्या होता है, कि हम जब बड़ी क्लास्व में पढ़ेंगे, तो हम कहते हैं कि नेचरल लंबर यानि कि जो हमारे प्राकृत संख्या है, वो उन संख्याओं को एक समू है, एक सेट है, जो हम वस्तों को गिनने के लिए इस्तिमाल करते हैं, तो जैसे एक दो, तीन, चार, पांच है, और मैंने बताया था कि हम तीन विंद लगते हैं, तो यह लिखने का एक साइंटिफिक तरीका है, ठीक है, तो यह हमने लगा गया, तो हम जो यूज करते हैं, तो सबसे पहला हमारा यह निच्चे जो है यह वाला रेखा कोष्टक, यह वाला यह भी विंकलम है, लेकिन यहां यह कोष्टक नहीं है, बस यह बटे चार है, यानि भाग के लिए इस्तमाल किया दता है इसको, तो यह आपने याद रखना है, तो सबसे पहला हमारा यह चोटा कोष्टक है, यह इसको हम लगो कोष्टक भी करते हैं, और यह C की तरह होता ह है, अन्रेजी में हम इसको सिंपल ब्रैकेट्स भी करते हैं, C ब्रैकेट्स भी करते हैं, या परेंथिस भी करते हैं, अब जो अगर आप देखोगे तो आपको कहीं मुक्स में यहां मिलेगा, प, A, R, E, N, T, H, I, S, यह परेंथिस, यह जो होता है, यह एक वचन के लिए हो हम सिर्फ सिंगुलर, यह एक वचन की बात कर रहे हैं, लेकिन जब हम दोनों ब्रैकेट्स की इकठी बात करते हैं, तो यहां इसको परेंथिस भोलते हैं, यह एस बहु वचन है, ठीक है, इसके बाद यह मजला कोश्टक आता है, यह इसको मध्यम कोश्टक भी करते हैं, इस इसको हम दिर्फ कोश्टक या बड़ा कोश्टक भी कहते हैं, और अंग्रेजी में हम इसको स्क्वेर बैकेट्स बोलते हैं, हाज कल कम्प्यूटर की बाशा में जब को पोडिम गरा करते हैं, या यूज करते हैं, उनको तो वहां एंगल बैकेट्स भी आती हैं, लेकिन गन काफी ज्यादा मिलेगा, तो इनको हम जब अगे स्वाल करेंगे, तो यह सिर्फ आपको थोड़ा सा आइडिया दिरना था, कि हम जब यहां नंबर्स की बात करेंगा, तो मैं सेट्स की बात करूँगा, जो आपको अगे-अगे काम आएंगे, तो जैसे इसको मोटे तो पर साथ में नंदर्स के साथ, कश्यों पने इत चुम्णूक मारना थांजन है तो जिती है जब आ इनको लिखेंगे तो हमने लिक पड़ा इसको नेच्रो लंबर और नेच्रो लंबर यहां निगी हमारी प्राकृत- fel प्राकृत- आपकरिव्ध्य संख्या के बाद हम तो यह जो हमारा समू बनता है उसको हम बोलते हैं पूर्ण संख्याइंग और अंग्रेजी में इसकी जो definition रहेगी वह हम बोलेंगे की all natural numbers together with zero form a set of whole numbers और इसको हम एक जो बड़ा W है यह आप देखेंगे यहाँ पर बड़ा सा यह W है यह हमने इसको मोटा अक्षर में लिखा ह तो इसमें हमने यह set बना दिया जिसको हम set बोलेंगे ठीक है अच्छा आप यहां एक छोटा सा प्रशन आते हैं छोटे-छोटे जो आपने ध्यार रखने हैं जैसे के सबसे छोटी जो प्राकृत संख्या वो क्या है तो आप उत्तर देंगे कि एक ठीक है प्राकृत संख्य संख्या क्या है सबसे छोटी पूर्म संख्या तो सबसे छोटी पूर्म संख्या क्या है शुन्य यानि जीरो अच्छा उसके बाद एक प्रशन आता है छोटा सा कि क्या जो हमारे पास यह नेचरल लंबर्स हैं यानि प्राकृत संख्या हैं क्या यह सारी के सारी जो पूर्म संख्याइं भी हैं तो हम कहेंगे कि जो नेचर लंबर है प्राक्रिश संख्याइं हैं शुन्य को छोड़कर वे सारी की सारी हमारी संख्याइं जो हैं वो पूर्ण संख्याएं वो शुन्या से शुरूरी है शुन्या से जबकि प्राकृत संख्याएं वारी कहां से चुरूरी है एक से तो हम कहेंगे कि सारी प्राकृत संख्याएं पुर्व संख्याई हैं लेकिन सभी पुर्म संख्याई प्राकृत संख्याई नहीं हैं तो यह चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी-चोटी पढ़ते हैं विश्व में है क्या तो जैसे हमारे टीचर ने भी हमें कहानी सुनाई थी मैं आपको सुनाता हूं तो जैसे एक पेड़ के उपर दस चिडिया बैठी है और कोई शरारती बच्चा आता है अब वो क्या करता है एक चिडिया को पत्थर मारके मार देता है निचे अब आप बताईए कि अब यहां पर कितने चिडिया मैठी है पेड़ के उपर बताईए सोचिए तो ज्यादा तर बच्चों का जो जवाब रगता है और रगता है जी पहले दस्ती अब नो चिडिया मैठी है तो बताईए क्या यह उत्तर सही है और आप सोचिए कि जब कोई भी बच्चा या शिकारी कहें अगर वो चिडियों को पत्थर मारता है तो क्या बग्की चिडिया महां बैठी र pourquoi नहीं तो वहां पर कोई चिडिया ने रहती एक भी नहीं तो यहां पर स्वाल आता है जो ये एक भी नहीं है एक भी नहीं, एक भी नहीं, या कुछ भी नहीं, तो जो यह एक भी नहीं या कुछ भी नहीं है, इसने को हम गणी दिपे कहते हैं, शुने या जीरो, यानि जब हमारे पास कुछ नहीं होता तो क्या होता है चुनता है ठीक है तो यह अपने बात ध्यांद रखनी है जैसे हम एक दो और उदान ले रही जैसे घर में जाता है कि महमान आते हैं और जब महमान आते हैं तो उनके लिए कोई छाए, समैज रखकिते हैं और जैसे ही महमान जाते हैं तो मम्मी क्या करती है दो-तिन बोतले बचे हुई अंदर रख जेती है फ्रिज में और इतना वह मेहमानों को छोड़ने जाते हैं तो जो शरात्ली बच्चे होते हैं वह क्या करते हैं वह फटा-फट थंडे की बोतले पीकर खाली करके उसमें रख जेते हैं अब अम्मी कहा कहेगी मेरे लिए तो कुछ भी नहीं क्या है यही कुछ भी नहीं जो है वो गनित की भाषा में क्या है शुन्य गनित की भाषा में क्या है इसको शुन्य तो यह बात आपने ध्यान रखनी है अब हम चलते हैं अपने अगले नंबर के और तो यह जो हमारा अगला जिसको हम संख्याओं का प्रकार कहेंगे यह हैं पुर्णामक जिसको हमें अंगरेजी में इंटीज जर्व कहते हैं तो जितनी भी हमारे पास पराकृत संख्याइं है है उसे हमने देखा जितनी हम पराकृत संख्याइ आरे चार प salvacji एक दो तीन चार पहघ जा जो यहां हमने दिखा है मांने दिखा यह गैन्पीज में यहां पर सुन यहां पर सुन्या उसमा फादो बैंपшि संख्या ग्जe में यहां पर मॉनतक और सुन्ना जैष सक्वारी यहां यहां और यह चलती रहेंगी इसी तरह इसके बाई और बाई और हम इसके रनात्मक मार लिखते हैं 2-3-4-5 इस परकार से तो यहां पर आप देखोगे कि हम कहेंगे कि जो सभी प्राकिट संख्या हैं और उनकी जो रनात्मक संख्या हैं और साथ में शुन्या भी है अब ध्यान देना है शुन्या जो है वो ना तो धनात्मक है ना रनात्मक धनात्मक मतलब क्या होता है ऐसी इसको हम बोलते है धनात्मक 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 क्या नहीं की पोस्टिव नंबर इसको अंगलेजी में क्या कहेंगे पोस्टिव नंबर और जो ऐसे माइनस होता है माइनस वाला इसको हम इंदियों बोलते है रिनात्मक रिनातमक और अंग्लेजी में इसको हम नेगटिव नंबर बोलते हैं ठीक है तो यह जो संख्या रेखा है संख्या रेखा कि दाई और जो है हमारे जम्ह वाले पोजिटिव नंबर्स होते हैं और इसके जो बाई और है यह हमारे नेगटिव नंबर्स होते हैं तो एक चीज औ बरती हैं संख्या क्या होती है गड़ी होती जाएंगी और अगर इंदर से इधर चलते हैं ऐसे चलते है यहाँ पर संख्या छोटी होती जाएंगी यह संख्याई चोटी होती जाएंगे यह अब हम इधर को चलते हैं इधर को ऐसे चलते हैं तो यह संख्याई चोटी होती जाएंगे तो इसको हम जो है जो रंको का समूँ है, इसको हम बड़े Z से यानि बोल्ड लेटर जो Z है उससे हम इसको दिखाते हैं तो इसको अंगरेजी हों कहेंगे the set of natural numbers 0 and the negatives of natural numbers form the set of integers और जो शुन्य है वो मैं द्वाराता है कि शुन्य होता है यह ना तो जमा का होता है और ना ही माइनस होता है,ना माइनस का न जमा का तो इसका कोई चिन नimmया होता, bestimmा है हम बात करेंगे निर्पेक्षमान या एबसुलुट वल्यु के बारे में अभी है कि निर्पेक्षमान और थे होता है,टो यहां पर पहले हम लिच्छे देख लिए एजामपलि说 तो यह जो हम लगाते हैं वर्टिकल लाइंस सीधी रेखा है जो लगा रहे हैं तो यह क्या है यह एब्सलीट के लिए हम यूज करते हैं इसके अंदर जो भी है चाहे उसका जमा का है तब भी इसका असर खोलने के बाद इन टैंडडों को खोलने के बाद इसका जो मान आएगा यानि इसकी वैल्यू जो आएगी वह जमा कि रहेगी पोजिटिव रहेगी और मालों यहां माइनस 3 लिखता हूं मैं और यहां पर इसका absolute value लेता हूं तब भी इसका जो उत्तर आएगा वो जमा 3 ही आएगा यानि जब हम absolute value को खोलते हैं यहां से absolute value लेते हैं किसी भी integer की किसी भी पुर्णांख की तो उसका अंदर चाहे चीन जमा का है चाहे चीन उसका माइनस का है यानि चाहे उसका धनात्मक है चीन चाहे उसका प्रिनात्मक चीन है तो उसका आंसर हमेशा जमा का ही आता है तो यही चीज़ हमने यहां रिखाई है कि यहां 10 जमा का है यहां 10 जो है माइन ले लिया, तो इसको हम बाद में पढ़ेंगे, जब हम उनके chapter को पढ़ेंगे, equations और बात करेंगे, इनके बारे में, तो इसका जो हमने definition लिखिया, इसकी जो परिभासा लिखिया, किसी भी प्रुणांक का निलपेक्ष मान अंकित मुल्या होता ह। उसका अंकित मुल्या रहेगा, उसका अंकित मुल्या होता है, परंदू उसका चीन उसके साथ नहीं लगाया जाता है, इसी तरह अंग्रेजी में अगर हम कहें तो absolute value of any integer, P is its numerical value, regardless of its sign, and it is represented by, या denoted by, इस तरह से करकेमिस को denote करते हैं, यानि कि show करते हैं, ठीक है, तो यह आप आपको समझ आ गया होगी, absolute value किसलिए है, तो यह आप जब हम integers पड़ेंगे, पुणांग पड़ेंगे, आगे, जब हम उनको जमा करेंगे, या गुणा करेंगे, या गटाएंगे, तो वहां पर हमें इसका use होगा, absolute value का, तो यह आपने ध्यान रखना है, और इसको लिख ल समसंख्यां से हमारा यहां क्या meaning है, या क्या मतलब है, तो आपने ध्यान देना है, तो यहां लिख भी दिया है परिभाशा के तोर पर, कि ऐसी कोई भी संख्या, जिसको दो से भाग करने पर, वह संख्या पूर्ण रूप से भाग हो जाती है, यानि जब हम दो से किसी और अंग्रेजी में इसकी जो definition है, उसको हमने लिख दिया है, कि number exactly divisible by 2 is called an even number, it is denoted by bold letter E as below, यानि इसका जो set है, इन numbers का जो set है, उसको हम मोटे तोर पर जैसे हमने ये ये लिखा है यहां पर, ये ये जो लिखा है, हम उससे represent करते हैं, यानि कि बताते हैं, तो जो दो से भ चल गया है हमें, ठीक है, और ये अनंत तक चला जाएगा, ऐसा नहीं है कि 10 तक पाड़ा पड़ता हमने टूका, ये आगे तक चलता रहेगा, अनंत जाएगा, तो जो यहां मैंने शाबर लिखा है कि consecutive even numbers differ by 2, इसका meaning क्या है, कि जो आप ये संख्याए देख पा रहे हो, जै आठ आ गया, तो ये जो consecutive है, इसको हम consecutive भी बोलते हैं, और consecutive भी बोल देते हैं, तो क्योंकि आजकल हमारे यहां जैसे British English तो पहले से थी, American English भी है, और भी accent आ गया है, तो अगर आप इसको consecutive भी पड़ सकते हैं, और consecutive भी का सकते हैं, दोरों ठीक है, ठीक है, तो इन जो दो numbers हैं, यहां पर जैसे हम दो numbers लेते हैं, तो इनके बीच में जो अंतर रहेगा, 4-2, वो 2 का रहता है, ठीक है, जैसे हम 6-4 करें, तो वो भी 2 रहेगा, यानि कि जो अंतर आ रहा है, तो इस लाइन का यही मिनी है, कि consecutive even numbers differ by 2, यानि कि उन में दो का अंतर रहता है, और any one number is represented by 2 to end, तो यहां पर हम क्या कहेंगे, कि कोई भी number हो, जैसे, देखो, क्या होता है, कि जैसे हम कोई भी number लिख लिए, मालो 3 लिख लिए, अब 3 को अगर हम 2 से गुना करेंगी, तो वो हमारे पस क्या आएगा, वो एक sum संख्याएगी, जैसे कि मालो 2 को 7 से multiply कर दिया, तो यह हमा तो चाहे odd number अभी जो हम ताँगा आगे, विशम संख्या, यह 7 भी odd number है, विशम संख्या, और यह 6 जो है, यह sum संख्या है, तो हम 2 से किसी भी संख्या को गुना करें, यानि कि चाहे वो odd है, चाहे even है, यानि कि sum है या विशम है, तो हमें जो उत्तर प्राफ्त होगा, वो ह इस आपको समझा लगा home, यान मैं ने आभी अभी बता यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह पर, यहाँ पर जो बताया न है यह निचोर रूंबर होग और यह उचीन है, वampel लों में लिखा है यह м अगर जिरो रखिए तो फिर नंबर नहीं आएगा वो सबसे चोटा घूसे हमारे पास प्रशन उठता है कि सबसे छोटी समसंख्या क्या है तो वो हमारे पास क्या है दो तो यह अपने ध्यान रखना है सबसे छोटी समसंख्या दो है और सबसे बड़ी संख्या क्या है वो हम नहीं निकाल सकते क्योंकि अनंत पे है इंफिनेटी पे बहुत दूर है ठीक है तो वहा नहीं लुक्तिति हैं और स्कॉतिति उन्वल्य का सफ्पिन। जनहीं क necessity युन। विचंच में लुक्तिति हैं विचंच नहीं होती farmers अगर इनको दो से भाग नहीं होती हैं अगर इनको दो से भाग नहीं होती हैं अगर इनको दो से भाग करेंगे तो आपको जो रिमेंडर है रिक्षेश्वल है वो जीरो नहीं मिलेगा ठीक है तो यह भी चलती जाती है अनंद तक इंफिनेंट तक जाती है तो यहां भी चोटा सा आपको प्रशन मिलता है कि जो हमारे पास सबसे चोटा और नंबर यानिकी यह दो संखें जो है यह लगातार संखें हैं तो इन में अगर आप अंतर देखो गें तो जैसे के तीन को यह मैं से घटाएंगे तब भी हमें 2 मिले यानि कि जैसे हम इनको गटाएंगे ऐसे यह ऐनगे लगातार हैं ठीक है तो यह लगातार odd numbers हैं विशम संख्य हैं तो इनका जो आपको अंतर मिलेगा या डिफरेंस मिलेगा वो तू मिलेगा दो मिलेगा ऐसे ही मैंने लिखिया कि odd numbers can be represented as follows मतलब क्या है कि जैसे कि हमने even number को ऐसे दिखाया था कि 2 गुणा एंद यानिकि 200 के साथ कोई भी संख्या डुना करें तो हमें हमेशा जो है वो कैसी संख्या मिलेगी हमें हमेशा even number oppose यानिकि संख्या मिलेगी इसी प्रकाल से अगर अगर हम यहां देखे हैं तो हम इसको इस तरिक कैसे भी बी सकते हैं जब हम आगे स्वाल करेंगे बड़ी क्लासों में तो हम यहां रिखेंगे 2N-1 2N मतलब आप देखो N का मान यहां पर आप कुछ भी रख दो N का मान लेकिन यहां पर हमने क्या करना है यहां प्राकृत संख्यां में से ले सकते हैं तो जैसे कि हम दो नमबर है वह एक है इसी प्रकार से अगर हम इसको लेते हैं यहां पर इस तरह से लिखते हैं 2N जमां एक तो यहां पर हमने इसको जो लेना है Anda हो हमने में हो नमबर यानि कि जो पूर्ण संख्यां लिए थी वहां से लिड़ा है तो सबसे चोटी कुन संख्या आप जान चुके है कौन सी है जीरो शुन्य तो अब हम क्या करेंगे इस एंड की जगा सबसे चोटी जिब संख्या भरेंगे 2-0 प्लस वन यानि कि 2-0 जमा एक तो ऐसा करने से क्या होगा देखो जब भी हम किसी भी संख्या को जीरो से शुन्य से गुना करें तो हमेशा मिश्या में आरे को क्या मिलता है जीरो मिलता है तो जीरो में जब एक जमा करेंगे तो क्या मिलेगा एक तो आप देखांगे कि यह जो चोटी और नंबर है यानि कि विशम संख्या है इस परकार से हम इसको जब स्वाल करेंगे तो इस तरह भी ले सकते हैं इस तरह भी ले सकते हैं लेकि फरक क्या रहेगा जब हम इसको इस तरह लेंगे तो हम N को नेचरल नंबर हो यानि प्राकित संख्या मानेंगे और जब हम तो इस प्रकार से लेंगे तो हम क्या करेंगे एंड को एक होल नंबर लेके मान के चलेंगे होल नंबर यह अभी कि जीरो से शुरू होने वाले ठीक है तो उमीद है आपको समझ आ गया होगा आप इसको व्यूडियो को पोस्ट करके और इसको नोट कर लें कि अबाज्या संख्याएं जो होती हैं को हम अंग्रेजी में प्राइम नंबर्स भी कहते हैं उससे पहले इसकी जो डेफिनिशन है जो परिभाशा है उसके अंदर मैंने लिखा कि ऐसी प्राकृत संख्याएं जिसके केवल दो गुननखंड होते हैं तो इसमें दिक्कत के आई यहली हैं जैसे हम ब biology को तीन गुना चार और यह कितना एग मैं नखें बीवाः तो इसमें नी चार को इसमें elesारी में पारच कि रोलमा य यह यह गुपल भी करते हैं और तीन और चार जो हो बारच के गुननखंड हैills क्या है यह गुणन खंड तो यह गुणन खंड है तीन और चार यानि कि तीन और चार को गुणा करने से बारा या हम यूँ भी कह सकते हैं कि बारा जो है वो तीन से भी भाग हो जाता है और चार से भी भाग हो जाता है तो बारा जिन जिन संख्याओं से भाग हो जाता है वो स तो यह 12 के गुणनखंड है और 12 इनका भी 12 क्या है गुणज है यानि इनको गुणा रखके 12 आया है तो अब आपने ध्यान देना है तो जैसे हमने यहां देखा उपर हम दिखेंगे तो ऐसी प्राकिट संख्या है जिनके केवल दो गुणनखंड होते हैं जैसे एक यहां मैं लिख दूँ एक वैसंख्या अपने आप वैसंख्या अपने आप ठीक है अब यहां पर जाप देखोगे उधारन के लिए हम देख लिखते हैं यह जो मैंने इज लिख लिखा ई और.ट जी करके हम लिखते हैं इसका मलब दाव एक्जंपल इसका मलद बक्ता है फौर तो आप समक्राइबूरों को देख सकते हैं च्छजा के ल्याच या नितनी इन और 1 से भाग होती है या अपने आप से ही भाग होती है तो इनके केवल दो गुननखंड है ऐसी सभी संख्यां को हम क्या करते हैं अभज्य संख्यायं जिसको अंगरेज़ी में prime numbers करते हैं तो a natural number which has exactly two factors that is one and the number itself तो अपने आपको हम आपको क्या कि आपको समझाऊंगा तो पहले मैं definitions लिए तो उसके बाद में सारा आपको brief करूँगा तो यहां पर आप देखोगे कि एक जो है उसका एक ही गुणनखंड है यानि कि दो नहीं है तो अभज्य संक्या होने के लिए हमारे पास दो गुणनखंड होने चाहिए तो एक का एक ही थी गुणनखंड है कि इसलिए इसको लड़न ही इन दो हम इसको प्राइम यानि कि ना तो हम अभज्य संक्या मांते और ना तो इसका जो परिभाशा है वो क्या है तो ऐसी कोई भी प्राक्रित संख्या जिसके दो से अधिक गुननखन होते हैं ऐसी संख्याओं को भज्जा संख्या कहते हैं तो इसका इंग्लिश जो डेफिनिशन है वो क्या है तो जैसे इसके उधारण में ने दिये हैं एक्जामपल फॉर्टें फिफ्टीं एट्सेटर और तीन डॉट यह लगाने का मतलब है कि आगे भी चलते रहते हैं तो यहां भी मैंने लिखा है कि एक जो है ना तो प्राइम है ना ही कंपजिट है वो क्यों है अभी मैं इसका टे अब Jetzt है यहां पर यह जो चुर्ड है जो चार के जो फैक्टर सिप्सेट है दौसे अधिक है ठीक है पिशके 53 दो मतलगे मैं इसी सब इसके को संश्बं को क्या बोलते हैं यह वह जरए नुखिए हैμε क या यॉद्य को CHAN unionsि इसमें दो प्रशन और बनते हैं कि सबसे चोटी अभज्य संख्या कहुंसी है अभज्य तो आप पिछला पेज है उस पर जागर आग देखो गए तो सबसे चोटी अभज्य संख्या कहा है दो है ना तो चलो यह मैं आपको अगले उसमें उताता हूं पेज पर तो आप अभी लिखलु जो यह मैंने आपको लिखवया है जो बज्चे संख्या कहा है उसके बाद माँ टेबल बनागे आपको सारा कूँ संझा था है कि इस को अगर आप दिए से तक हिल गाए एधर मैंने कुछ संख्या ल Abram तो यह दस तक ले लिए हैं यहीं से मैं बत्ते समझा जाएंगी कि यह मैंने क्यों लिया और क्या इनका हमारा देखने का मतलब है तो अभी फिलाल के लिए आप एक को छोड़ दो और यहां से हम चुरू करते हैं कोनि नहीं प्रोव करते देखो इंसे कुछ टेबल से आपको कुछ बत्ते समझाईिए ऊज्वाbon तो जैसे कि आपने यहां देख trata की और यहां देखा ठीक है और कुछ ऐसे हैं जैसे यह इंगे गोड़न काट इधर भी आ रहे हैं तो यहां से हम समझते हैं तो पहनथेंब देखें इस लाइन को देखें, इस कुली लाइन को. इस है शलिदी यह एन ग्लाम हो को तक तो आपको कुछ देखेंगे अगरिनी दिखेंगे हो अगरिसbble अगर आपको कुछ शाइए और आपको कुछ यूज को आपको इस तरह 8 9 10 सभी एक से अपने आप से भाग हो रहे है तो इससे एक बात निकलके आती है कि सभी संख्याई सभी संख्याई एक से भाग होती है तो इसका मेनिंग है हुआ कि एक सभी संख्याओं का का गुननखंड है मेनिंग क्या हुआ कि every each number हम कह सकता है कि each number is divisible by one that means one is a factor of each number हर एक number का one जो है वो factor होता है जो गुननखंड होता है दूसरी बात हमने या दिखा कि हर एक number अपने आप से भाग हो रहा है हर एक number सभी number जो है अपने आप से भाग होते है तो हम या लिखेगे कि इस सभी संख्याओं अपने आप से भाग होती है यानि क्या है कि each number is divisible by itself तो इसका मतलब यह हुआ कि हर संख्या हर संख्या अपने आपका एक गुननखंड है का एक गुननखंड है तो अगरेजी में क्या कहेंगी each number is a factor of itself each number is a factor of itself तो यह बात होगी होके डी तो अब हम next बातो है अब next बात पर uda है है कि जैसे हिएंगा संख्या ली है यहाँ संख्या है लिए पर इस सेप्रय उननखंड हैu इस लाइन के बीच में है इन-स लाइन के बीच में है और कुछ के बाहर है तो जैसे कि ये दो के गुणनखंद है ये एक और दो ही है तो जो एक और दो है याई कि इनके गुणनखंद दो है exactly two factors है इसके याई दो गुणनखंद है तो ऐसी संख्या को हम क्या कहींगे जैसे तीन है, इसके दो गुनन खण है, पाच है, इसके भी दो गुनन खण है, साथ है, इसके भी दो गुनन खण है, तो मैं आपको लिखवा चुका हूँ, कि ऐसी संख्याओं को हम क्या करते हैं, अभज्य संख्याओं, अभज्य संख्याओं, ठीक है, अब सुच्छा है, तो ऐसी जंक्छाँ को हम सुच्छ हैं गया है, अच्छा उसके बाद देखें यहां पर देखेंगेगे, यहां पर जैसे 4 है, अब यह 4 है, इसके 2 गुननकौल तो यह होगे एक और अपने आप और इसका एक गुननकर्ड यह और भी है, यानि इसके गुनन चार के गुननखंड यानि 4 जो फेक्टर्स है वो more than two हो गई यानि 2 से ज्यादा गुननखंड है तो ऐसी संख्या को हम क्या करते हैं भज्य है भज्य है यानि composite numbers और अब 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 गया मोलते हैं भज्य संख्या ठीक है अच्छा उसके बार देखो 8 है 9 है 10 है यह सभी की जो गुननखंड है यानि फैक्टर्स हैं के इनके गुननखंड जो फैक्टर्स है वो दो से ज्यादा है यहां तो अब यहां से हम और क्या देखें अब हम आते हैं एक अक्य उपर अब ल्यक्तर्स आजए बड़ा कि अमैंडा से है दू यहां और कि ठतीक वहां दो से जादा गुननखड थे धुं जो आ पूरा करता है जो अभज्जे के ही है यानि कि प्राइमम्मर के ही है और ना ही इस कंडिशन को पूरा करता है जिसमें दो से ज़्यादा गुणन खंड है यानि कि तीन चार पांस ऐसे गुणन खंड हो सकते हैं तो इसका एक ही गुणन खंड है तो इसलिए जो एक है वो किसमे आता है, one is neither prime nor composite, तो इसको composite बोलते हैं, तो इसका मतलब है कि एक नय तो भज्य है, नही अभज्य है, तो देखो, अब एक और बात निकले काती है, तो मैं इसको यहाँ लिख लगता हूँ, कि सबसे छोटा, सबसे छोटी अभज्य है संख्या, सबसे छोटी अभज्य संख्या, कौन सी है जी, सबसे छोटी अभज्य संख्या आप यहाँ दिखोगे, यह दो है, दो सबसे छोटी अभज्य संख्या है, ठीक है, अच्छा, इसी की परे में एक और बात है, हमने सम और विश्यम संख्या देखी है, तो यहाँ एक बात निकल कर आती है, देखो, आप देखोगे, कि जितनी भी अभज्य संख्या है, उनमें केवल दो ही एक ऐसी संख्या है, जो की सम संख्या है, ठीक है, तो हम इसको कह सकते हैं, गया जितनी भी अभज्य संख्या है, वे सारी की सारी विश्यम संख्या है, ओर नम्बर है, ठीक है, यह आपने ध्यान रखना है, तो सबसे चोटी अभज्य संख्या दो है, और हम कहेंगी, इवन प्राइम्स कितने हैं, E1 प्राहिम यानि कि अबज्य विशंग अबज्य संख्याई या हम पहले कहें कि सम अबज्य संख्याई तो सम अबज्य संख्याई सम अबज्य संख्याई तो जो सम अबज्य संख्याई यानि सिर्फ एक ही है केवल एक ही ऐसी संख्या है जो even prime number है यानि कि sum अभज्य संख्या है वो है 2 ठीक है उसके इलावा सभी अभज्य संख्या है जो है वो odd है और यानि कि विश्यम संख्या है तो जिसे आप देख सकते हो यहां पर 3, 5, 7, 11, 13 जो मैं पिछले लिखवाया था वहां पर वो सारी की स विशन अब dhjjya अंधानरा है ठीक है अच्छ उसके बाद जो भज्य संख्या है तो यहां पर सबसे प्रशन बंते हैं सबसे छोते भज्य संख्या को और सबसे उसादए खर कि डिखार है सबसे €17,000 कर दिखो गया यहां यह चार तो 4 सबशे चोटी भज्य संख्या है जहा तो उमीद है आपको समझ आ जागा होगा तो इसको नोट कर लेना है ठीक है तो अब हम बात करते हैं सह अभज्य संख्याओं की जिने हम को प्राइम नंबर्स भी कहते हैं तो ऐसी प्राकृत संख्याओं का जोड़ा तो जोड़ा कहा गया यहां पर तो जोड़ा जो होता है वो हमेशा दोगा होता है अगर मैं समू की बात करता हूं तो समू दो से ज्यादा होता है दो से जदा, अगर कोई संख़्य हैं तो उने समूख आ जाएगा, उनका समूद का जाएगा, और जोड़ा वंचत दो का होता है, इसलिए कोई भी दो प्राकिट संख़्य हैं, जिनका सारव, सारव मतलब संज़ा, यानि जो संजा गुननखड है, सारव गुननखड जो एक होता है, वे संखेश सह अभज्य संखेश कह राती है, तो जैसे के पांच और साथ, अब अगर आम नीचे देखें, तो जैसे के मैं कहूँगी पांच और साथ, किस किसे भाग होते हैं, तो आप देखोगे, पांच एक पांक दोनों का एक समान है ठीक है तो यही गुननखंड है जो एक समान है तो इनका जो सारण गुननखंड है वो एक को प्राइम नंबर यह नहीं कि सहा अबज्य संख्याई कहलाएंगे ठीक है इसी प्रकास से मैंने कुछ और उतार लिखे ज़े च्छे और 11, 2 और 15, 3 और 4, 27 और 16 आप देख सकते हो कि इनके जो गुलन खंड है उनमें जो सारव गुलन खंड आएगा वो सिरफ एक ही आएगा अकेला एक ही आएशा नंबर होगा जो इसका सारव गुलन हंद होगा तो इस च्छो है हमारी को प्रैम नंबर जैसे हैवाजक अबज्य संख्याय कहलाती है तो ये तो इससे पहले मैंने आपको था थी तो हुंने आपको कहा था कि प्राक्रत संख्या नेंच्रो नंबस यानि कि वहां ये जूरूरी नहीं था कि संख्यान अभज्य रहेंगी संख्यान का रहेंगी बhogज्य तो जैसे आण luxe में जिनका आप maior गृरुप जोड़ा काऊंगा तो यहां जैसे तेरा में से अगर हम 11 को गटाएं तो आपको 2 मिलेगा तो जैसे यह जोड़ा है यहां पर अगर आप 5 में से 3 को गटाएं तो भी आपको 2 मिलेगा तो ऐसी सभी जो संख्याई है जो अबज्य संख्याई है जिनका अंतर जो है वो दो रहता है तो एसी सभी अबज्य संख्याई जो है वो जुड़ां अबज्य संख्याई कहलाएंगे जिनको हम इंग्लिश में ट्विन प्राइम्स बोलते हैं तो अंग्रेजी में इसकी जो ड कि अब और ट्रिक शंख्याय कोंच होती है ? यसी हमने एक चीज आगे पढ़ेगा है पाइथागुरीयन ट्रिप्लेट यान यह इदिए पाइथागुरस ट्रिक होता है तो वह क्या होता है वो भी ऐसी संख्या जैसे सबसे चोटा हम मान के चलते हैं उसमें वैसे होता हो उससे भी चोटा है लेकिन जैसे हम तीन चार और पांच का एक तरीक होता है वहाँ पर ठीक है पाइथागोर्स का तो अब इसकी बात हम बात में करेंगे तो यहां से एक शब्द आया कि पाइथ अच्छे त्रिक संख्या है कौन से होती है प्राइम ट्रिपलेट जिन को हम अगरेजी में बोलते हैं तो ऐसी लगाता तीन अभज्य संख्याओं का स्मूज जिनका अंतर दो रखता है जैसे के हमने उधार लिया यहां पर तीन पांच और साथ आप देखोगे तीन और पां यहां इनके अंतर लगाता रहें तो इनका अंतर फहर के जोहते हैं को इनका अंतर दोका हैं तो ऐसे संमू मारे पास मिलते हैं 4 तीन सिंख्याओं के उनको हम टूम ट्रिपलेट कहते हैं तो यहां से हमने और देफिनचिल के प्राइम टीप्iron की तो कोई भी ऐसी संख्या या नंबर जिसको हम कहते हैं जिसके सभी फैक्टर्स यानि गुणनखंडों का जोड यानि योग जो होता है वो उस नंबर से दुगना आ जाए जैसे कि हां उधार्ण हमने छे तो आप देखोगे कि 6 किस किस से भाग हो जता है तो सभी नंबर का एक गुणनखंड है फैक्टर है और हर नंबर अपने आपका भी गुनांखड होता है, तो हमने यहांड के सभी गुनांखड लेना हैं संक्यागे यनि कि एक भी लेना है, अपने अब भी लेना है और बाग की जो गुनांखड है, वो भी लेना है तो जो यह 12 है, यह 2 गुणा 6, यानि यह 6 जो है, यहां से देखो, यह 6 जो है, इसका 2 गुणा है, यह 6 का 2 गुणा, तो यह 12 जो होगा, दो गुणा हो गया, तो it means, के 6 एक perfect number है, परिपूर्ण संक्या है, इसी तरह 28, 449, 8108 है, आप खुद करके दिखेंगे, अगरेजी में में एनेश की definition दे रही है, if sum of all possible factors of a number, including 1 and itself, the number itself is double of the number, then that number is called a perfect number, तो उमिद करता हूँ आपको यह समझाया होगा, तो अभी तब भी हमने यह संख्या ही बढ़ी है, चोटी क्लास में हमारे काम आजेंगी, छटी क्लास से जब हम काम शुरू करते हैं, तो इसमें अब यह बात आती है, जैसे के हम संख्यारेका लेने मालों, यह हमने संख्या लिए और लेफ्ट हैंड साइड में हमने नेगटिव नंबर लिए दनात्म को और रिनात्म को इन कौम बोलते हैं ठीक है तो यह हमने संख्या रेकाल ऐसे लेके देखी थी पहले तो अब जैसे गणित अगे बढ़ी तो जैसे पहले तो मारे पास गिनने के लिए संख्या थी फिर हमने एक कंसेप्ट लाया कि जो कुछ भी नहीं है उसके लिए हमने जीरो लाया फिर यह नेग्टिव नंबर कैसे आए तो नेग्टिव नंबर इस तरह से आए कि जैसे हमने करें लेगा कि प्लस पचास हो गें इसे समंदर से उपर हम जारे हैं चाहिए उसको पोजितिव से दनातमक्त से दिखाएंगे माले समूंदर से निचे सब मैरी इंतार ही और रही या रही है किसी इसको बोलते हैं सिंपल बाशन में समुद्र के निच्छे तैर रिया हो सबमरीन जिसमें फोजी वगारा जो हमारे नेवी के चलते हैं तो जब वो नीच्छे तैर रिया तो समुद्र के नीच्छे जब लेंगे तो उसके जो गहराई होगी उसको नेगटिव निंबर से दर्शाथते हैं इसी परकार से जैसे हम टैमप्रेचर मालते हैं तो तह तो यह दो थर्मा मिटे रखता है तो तो जब तो यह जीरो से ऊपर था तो ऊपर के लिए तो हमने क्या घना जमा के लिए जो नंबर थे वो यूज़ करें अचा जहां बहुत ज़्यादा बरफ थी जहां जीरो से भी नीचे टेंपरेचर है जहां बरफ जम जाती है और व्यक्ति तक जम जाते हैं अगर बाहर रहें इतनी ठांड हो जाती है तो उसको कैसे देखेंगे तो जब जीरो से नीचे हम आजे तो इसको कैसे दिखाएंगी यहां पार जीरो और एक के वि dijni ए नम्पर आजे तो इसको कैसे दिखाएंगे तो तब हमारे पास संख्याई आए जिनकों हमने कहा कि परमें संख्याई छे कि परिमे संख्या हैं ठीक है तो तब यह concept है परिमे संख्याओं का ठीक है तो इससे अब आपको थोड़ा सा अंदाजा हो गया तो इससे पहले मैं जो है आपको एक fraction के बारे में बात करूगा fraction ठीक है तो fraction के बारे में मैं बात करने के बाद फिर मैं पर इमाइश संक्राओ पर दुबारा से आऊँगा तो यह उमीद है आपको समझाया हो गया यतनी बात अब हम बात करेंगे, fraction या बिंकी, ज्यादा इसको गहरई में नहीं पड़ेगे लेकिन छोटा छोटा इसको हम सीख लिए, कि fraction क्या है, तो जैसे हम उधार लिए बच्चो को छोटा-छोटा इक उधार लिए जैसे कि हमारे पास मालो, मम्मी ने एक प्रॉठा बनाया, ठिक है अब जैसे माल लो यह आप एक परोठा खाने बैठे और वैसे ही वैसे आपकी जो है छोटी सिस्टर आ गई घर में अब आप तो खाना चाहते थे पूरा अब सिस्टर क्या करेगी वो थोड़ी खाने देगी आपको ठीक है वो तो जो है फर्स पर लंबी लेड़ जाई जाई उसके रिए फिर क्या करो गया अच्छा आप जो सानी जादा बच्ची है आपनी बहर को ग 봤ो आई यह ले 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 तो क्या जो आपकी बेहन है वह यहां अपसंद गरेगी को ओ लो नो वो क्या कहेगी मन वहां तो यह वाला हिस्सा लोगी चाहल है वो हमने वड़ाप नहीं मैं तो हमारा एहां तरीका रहेगा अब आपकी मुम्मी है वह क्या हो दो प्रभा इस Gel इसको दो कर दो मैं डोट और किकी तो इसका अगाव यतिन डूक हम निव और यहाँ दो उन और तो कि जो पूरी रोटी थी हमारी ये पूरी प्रोठा था ये जो निच्चे का हिस्सा है ये हमें क्या दरशाथता है ये हमें दरशाथता है कि उसके हमने दो बरबर भाग कर लिए दो बरबर भाग और ये उपर का जो हिस्सा है वो क्या दरशाथता है नहीं वो दरशाथता है इ यह जो दो प्राबर हिस्चे के रहे हैं, उसमें से हमने एक भाग लिया है, ठीक है, तो 1 by 2 shows us that we have divided 1 प्राथा into 2 equal parts, ठीक है, तो यह हमारा हो गया, अब गर माल लो ऐसा ना किया हुता अभी 2 minute के लिए, तो अच्छा, इसको हम जो, यह 1 by 2 है, इसको हम क्या कहते हैं, half, क्या ब लो बाहर से एक ता आपकी बहन आगी थी, एक आपका आगया भाई, अब वो कहा रहा है, जी हम भी प्रोटा खाएंगे, तो अब क्या होगा, अब आपकी अम्मी क्या करेगी, उसमें से ऐसे करके, कुछ ऐसे बना देगी, ऐसा करके, कुछ इस तरह से बना देगी, है ना, अब क्या होगया, अब यहाँ पर देखो यह तीन हिस्से होगे, तो इसका मंदला हर एक हिस्सा क्या कहलाएगा, 1 by 3, यानी 1 by 3, या 1 over 3, यानी कि 1 by 3, या 1 by 3, तो येregी विंकलम है हमारा लाईन है, तो देखो आप ये जो हिस्सा है निचे वाला, तो इस निचे वाले हिस् ठीक है और यह जो उपर वाला हिस्सा है इसको हम क्या हो लेगे नूमी रेटर है ठीक है जी तो एक हमारा अंश हो गया और एक हमारा हर अंश और ये हर तो अभी जो ये निच्चे वाला हिस्सा है इससे हमें पता चलागी हमने जो अपना हमारे पास जो भी था जैसे हम परोटे की बात कर रहे हैं तो हमने उसको कितने बराबर ध्यान देना है मैं शब्द बोट रहा हूँ बराबर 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 बहुत जुरूरी है फ्रेक्शन में जो हम पार्ट करते हैं वो बराबर होने जुरूरी है तो इससे यह जो निच्चे का हिस्सा है इससे हमें पता लगा denominator से हमें पता लगा कि जो हमारा प्रोंटा था हमने उसको three equal parts यानि तीन बराबर हिस्सों में बांट लिया और एक से हमें पता चलता है कि हमने एक हिस्सा लिया अच्छा मालो कोई बच्चा है उसने ये भी खा लिया और ये भी खा लिया तो कितने भाग खा लिया उसने दो भाग खाए तो इसको लिखेंगे 2 by 3, 2 upon 3, यानि 2 बटे 3, तो यानि कि 3 भाग थे और 3 भाग में से उसने किजने खाई, 2 भाग उसने खा लिये, अब मालो बाहर को उत्ता एक पूछ इला रहा है, ठीक है, उसने क्या करा, यह जो इससा था, यह उसने एक डोगी को डाल दिया, ठीक है, तो डोगी को उसने 1 by 3 और उसने 2 by 3 खुद से खा लिया, ठीक है, तो अब हमने सेख लिया कि फ्रेक्शन क्या है, भीन क्या है हमारे पास, ठीक है, तो अब हम क्या कह सकते हैं कि मैंने माइनस 1 बटे 2, रिनातमक 1 बटे 2 परोठा खाया, या रिनातमक 1 बटे 2 सेव खाया, या 2 by 3 जो है रिनातमक मे यानि कि negative में 2 by 3 बने परोठा काया, ऐसा कह सकते हैं, नहीं, क्योंकि इससे हमारे पास जो है, हम negative में नी यूज करते हैं, fraction को, तो यहां पर आमने एक चीज़ नोट करनी है, कि fraction is always positive, fraction is always positive, यानि कि जो भिन है, भिन हमेशा धनातमक होती है, भिन हमेशा धनातमक होती है, तो इससे हमें यह पता लगा कि भिन धनातमक है, तो देखो, अब हमें मालूम पढ़ गया कि इसमें दो भाग हैं, जो हमने भिन बनाई है, fraction बनाई है, एक उसमें उपर का जो numerator है, यह उच्छे तो अब हम बात करते हैं आगे चलके के हमारे पास जो परिमे संख्याओं है तो अब हम बात करते हैं परिमे संख्याओं के परिमे हम बात करते हैं रैशनल लंबर्ज के रैशनल लंबर्ज के तो यह रैशनल लंबर्ज के हैं तो हम देखेंगे कि जो हमने अब अभी फ्रैक्शन सिख्की जैसे 1 बटा 2 तो दो बटा तीन साथ बटे दस इस तरह से हमने जो शिखा तो यह सारी की सारी क्या हैं यह सारी की सारी के mail परिमे Treaty संख्याए हैं क्या ह匹 employer परिमे शंख्या हैं तो एक चीज जहान देली है अब अगर मैं देखू न यहां पर अगर मैं इसे लिखू माइनस एक बटे दो और यहां मैं लिखू एक बटे दो तो आप देखेंगे कि एक बटे दो जो है यह हमारी परिमे संख्या भी है और साथ में यह भिन भी है भिन लेकिन अगर हम इन दोनों को देखे हैं तो ये दोनों परिमेर संखे हैं लेकिन ये जो है ये हमारी भिन नहीं है ये भिन नहीं है ये भिन नहीं है लेकिन ये दोनों संखे हैं ये भी और ये भी दोनों की दो परिमेर संखे हैं तो हमें यहां से पता लगा अगर हम इनकी definition लिखे अब तो definition यह बनती है कि कोई भी जो संख्या है जो बटे वाली संख्या है यानि upon में है ठीक है ऐसी संख्या जो पटे क्यो की तरह लिख सकें यानि बटे में लिख सकें और यहां कुछ बात आती है कि जो क्यो है हमारा वो जिरो नहीं हो सकता ठीक है वै पी वै क्यो जो है वो सह अबाज्य संख्या है सह अबाज्या है सह अबाज्या संख्या है ठीक है तो अब यहां पर यह जो क्यो बड़ाबर जीरो नहीं है इसका क्या मतलब है और इसका क्या मतलब है तो जैसे एक चीज देखनी है कि सबसे पहले आप माइनस तीनमटे 5 यह थीक एक फॉन वाली जो वाली सैघ्छ है 3 । थीओ पॉन 5 प्लस में मैनस में 7 पॉन 8 इसी वूं ना करकी वह रिखें हैं वह तो नुछसरी और है दूसरी वाली सी यानी euro जो इसका हर है यह निच्चे बाला यह जीरो यह निच्चे जीरो नहीं हो सकता क्योंकि ऐसा करने से यह not defined हो जाएगी जिसको हम बता नहीं सकते तो इसके बारे में मैं आपको बात हम ताऊंगा कि हम सिर्फ अभियाद रखना है कि जीरो से हम भाग नहीं कर सकते तो इसको हम नहीं बता सकते हैं कि इसलिए हम जो है क्यों इस नौट इक्वल जीरो के पर नहीं हो सकता दूसरा इसके बात है क्यों सहा बज्य संक्राय मैं आपको बता चुका हूं कि सहा बज्य संक्राय कुंशी होती है जिन में सांचा सारफ गुणंखंट केवल एक होता है यानि कि आप जैसे एट आठ बटे सोला लिए अब कहने को तो यह जो हमारे पास है यह क्या है यह एक परिवया संक्राय है लेकिन यह स्टेंडर फॉर्म में नहीं है यह अपनी स् घया निच्छीं को अगरतेंगे उपर निच से 2 इंप अगही इसफेल है इसे खेल इस हमारे संख्या होगी इंग्लिश में हम इसको डेनिश्युन को लग सकते हैं Yash numbers a number in the form of p upon q where q is not equal to 0 and p and q are co-prime numbers. तो यह अभी आपने छोटी सी definition यानि परिभाशा याद रखनी है वैसे इसकी अगे और भी परिभाशा में दे सकते हैं जब हम नुमी क्लास में जाकर के irrational numbers यानि आपरी में संख्याएं पढ़ेंगे तो वहां पर हम बताते हैं कि जो आइधर terminating और repeating होती हैं जो संख्याएं यानि जो संख्याएं कहीं जाकर कि खत्म हो जाएं या तो decimal के बाद खत्म ना हो लेकिन वह बार बार शुरू हो जाएं आनी कोई भी संख्या आनी शुरू हो जाएं तो वह repeat होने यह बोलते हैं उसको तो वह संख्याएं हमारी परिमे संख्या कहलती है और जो ना तो खत्म हो ना ही वो रिपीट हो ना इधर टर्मिनेटिंग नॉट पीडिंग बाद फिर हमारा रियल नंबर्स भी आते हैं और दसफी कलास में और उसके बाद फिर हम हम इमेजरी नंबर्स की बात करते हैं complex नंबर्स की तो वह बड़ी क्लासों में हम पढ़ेंगे तो अभी वह हमारा टॉपिक नहीं है तो अब हमारा टॉपिक यहां तक था ठीक है परिमेशंख्या हो तक तो अगे जब हम fraction यानी बीन पढ़ेंगे तो वहां भी हम बीन के अलग-अलग बड़ार पढ़ेंगे कि बीन किस तरह की होती है ठीक है तो वह हम बाद में करेंगे तो अभी आपको समझ आगए होगा कि परिमेशंख्या हैं क्या है तो सभी परिमेशंख्या है जो है वह वह प्रशन है कि सभी भीन जो है वह परिमेशंख्या होती है लेकिन सभी परिमेशंख्या है भीन नहीं होती क्योंकि जो भीन होती है मारे पास यानी जो फ्रेक्शन होती है यानी जो फ्रेक्शन होती है वह हमेशा धनात्मक होती है तो यह बात ध्यानक नहीं है उम्मीद करता एकाइद संख्याइए प्राक्रिट संख्याइए उसके आद में पड़ी पूर्न संख्याइए एक पूरु नो भूज थीजिए फिर हमने क्या पड़ा ऊसके अदम इंप्रणाग पड़ी है अगर किसी को याद नहीं है तो पहले देख लेना है दोबारा वाहई है उसके बाद है है एन्हें के इन्की प्रखार केसे कैंपरी प्राय restrictive चुन प्रायश कोपोजीट प्रायं नंबर्स फडी निपल है तो सबत्रा या सब पढ़ी यह है और और लास्ट में आप्पर ओस्टनमेशंखर। कि तब कर दो यह घंद करें। शेयर की जिफ्टनमक्लाइश एक तो आफ प्रशन आता है कि की क्या यह सभी संखह में अब तक पड़ी तरह बरेका तक ने प्रक्राघ मोसण से लेकर अब five संख़ह को तो अनोग परिमें संख्या तो हमें प्रशन आता है कि क्या यानि क्या ये प्रशन तो क्या प्रकृत संख्या या पूल संख्या या हम कहें पुर्णांक जो है क्या ये सभी परिमें संख्या हैं हैं तो क्योंकि जानकारी के भाव में जातर बच्चे जो है वो उत्तर महीं जातर नहीं दो लेकिन जितनी भी संका हैं हम यह अब तक पड़िए हैं वे सभी संखाइं परि मैं संखाइं हैं नहीं आप कहोगे जी आपने तो गहा था कि बटे वाली संख्या यह देशी पासा में अगर बात करेंगी बटे वाली संख्या वह परी में होती है यह यहां पर क्यों जीरो नहीं होना चाहिए निचे और यह पीवटे क्यों की तरीके से लिखा उना चीए लेगिन जैसे कि हम देखत की बात करें तो लिधा सब्क मीन अपर सकते हैं यह बटे में में उनला इजिसको एक समस्मy चेहां करें तो आप लोग कि अगरा इसको एक से बात दे इसको वो हैसे बात धी कहां है क्या सबस्क्राइब बनाता है जो वो पहले से होती है मतलब पांच का पांच ही रहेगा है बेशचा क्या से बाते को आ थेरिक ओलगे कि अब यह संख्या है पांच बट्निटी एक टो पांच बटiej एक जो संख्या को पीеш Northwest तो संख्या भी नहीं बदली इस परकार से हम सभी संख्या जितनी हम नहीं अब तक पड़ी है अगर उनके निचे बटे एक लगा दे तो उससे कोई फरक नहीं बढ़ता अच्छा एक ही जिसे केस होता है कई बाओं बच्चों को गईन फूजन ओता है तो इसे पिछे में ने बताया कि हम जिएरो से बाहर नहीं कर सकते तो भाई जीरो को किसी भी संख्या से भाग करेंगे तो अन्सर जी रृएगा लेकिन अगर हम किसी भी संख्या को जीरो से बाहर करना चाहिए तो यह हम उत्तर तो इंग्लीश में हम इसको कहते हैं not defined not defined और हिंदी में इसको हम लिखेंगे अपरिभाशित अपरिभाशित तो यह याद रखना है आपने कि हम 0 को किसी से भाग, मतलब 0 से किसी को भाग नहीं कर सकते, 0 को भाग करेंगे तो उत्तर हमें 0 मिलेगा, लेकिन जब 0 से भाग करेंगे तो हम उस उत्तर को नहीं निकाल सकते, वो उत्तर इतना बड़ा हो जाता है, जिए हम उसको बता नहीं सक तो अंग्रेजी में इसके लिए not defined और हिंदी में इसके लिए शब्द है आपरी भाशित तो आशा करता हूं कि आपको समझ आ गया होगा